Hello friends, MyAndroid YouTube channel में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, playstore के अंदर अगर कोई एप्लीकेशन जो पेड एप्लीकेशन है उसको अगर हमको ख़रीदना है तो हमें क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड वगैरह की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन मैं इस विडियो में आपको बताऊंगा कि क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड को छोड़कर एक तो ऑप्शन जो playstore का कार्ड मिलता है, google play store का कार्ड, उससे कर सकते हैं। लेकिन मैं इस विडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि न हमें एप्लीकेशन ख़रीदने के लिए क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत है, अब न हमें डेबिट कार्ड की ज़रूरत है और न कोई रिडीम कोड वगैरह की ज़रूरत है कि जिसकी वजह से हम खरीद पाएँ। इंडिया के अंदर ऑफिशियली जो है गूगल ने netbanking के द्वारा अपनी पेमेंट लेना शुरू कर दिया है। तो आप कोई भी एप्लीकेशन ख़रीदना चाहें, जैसे कि मैं टॉप चार्ट में चला जाता हूँ, टॉप पैड में चला जाता हूँ, तो आप यहाँ पर देख लीजिए, आपको जो भी एप्लीकेशन पसंद हो, जितने रुपए का हो वो आप पहले देख लीजिए। और ज़्यादातर जो भी पसंद हो तो आप इंतज़ार कीजिए, क्योंकि ऑफर्स बहुत सारी आती रहती हैं। जैसे कि अभी ये ऑफर है हिटमैन स्नाइपर के ऊपर, इसमें क्या है अस्सी परसेंट ऑफ है। तो मैं इस गेम को बाय करके आपको बताऊंगा। तो मैं जैसे इस पर क्लिक करूंगा, आप भी जो भी चीज़ खरीदना चाहे उसको अच्छी तरह से देख लीजिए, उसके रीड मोड में जाकर अच्छी तरह से सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिए, क्या-क्या आपको चीज़ें मिलेंगी। और इसके अलावा लोगों के कमेंट वगैरह भी आप अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा और रेटिंग वगैरह ज़रूर देखिएगा। उसके बाद आप कोई भी एप्लीकेशन ख़रीदना चाहें तो आप सिंपली अब इंडिया के अंदर हम netbanking के द्वारा आसानी के साथ एप्लीकेशन ख़रीद सकते हैं। तो मैं जैसे ही यहाँ अभी जो दस रुपये में ये गेम मिल रही है, मैं इसको बाय करूँगा। मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हमको ऑप्शन आ जाएगा बाय का। तो यहाँ पर मैंने H D F C bank की जो netbanking है वो डाल दी है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो पेमेंट मेथड मिल जाएगा। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि पेमेंट मेथड के अंदर आपको गूगल प्ले के जो कूपन आते हैं उसका भी ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा ऐड डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा netbanking का अलग से ऑप्शन आ गया। आप netbanking में जाएंगे तो आपको सारी जो भी इंडिया के अंदर बैंक हैं उन सारों का आपको लिस्ट मिल जाएगा। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है कि हम इंडिया के अंदर अब आसानी के साथ playstore से कोई भी सॉफ्टवेयर खरीदना चाहेंगे तो हम netbanking के द्वारा खरीद सकेंगे। इसके अलावा रिडीम कोड जो होता है वो भी ऑप्शन मिलता ही है पहले से। तो चलिए मैं इसको डायरेक्टली बाय करता हूँ और जो मेरा पेमेंट मेथड है मैंने वो रख दिया है H D F C bank से। तो हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो गूगल पासवर्ड होगा वो आपने रखा होगा यहाँ पर, तो वो आपसे पूछेगा। तो यहाँ पर मैंने फिंगरप्रिंट भी मोबाइल सपोर्ट करता है तो वो रख दिया है और यूज़ पासवर्ड भी हम कर सकते हैं। तो आप अपना जो पासवर्ड हो वो दे दीजिए। जैसे हम इस पर दे देंगे पासवर्ड वगैरह तो डायरेक्टली हमको ये पेज जो है वो ले जाएगा netbanking के पेज के ऊपर। तो फाइनली हम netbanking के पेज के ऊपर आ गए हैं। यहाँ पर हमको अब जो आईडी, आईडी है अपनी जो बैंक की, वो आईडी से लॉगिन हो जाना है। आप अपना netbanking वगैरह की डिटेल डालकर आप लॉगिन हो जाइए। आप जैसे ही लॉगिन हो जाएंगे तो आपको यहाँ पर आपका जो पेमेंट देने का है उसको कंफर्म करना है। यहाँ पर मैंने कंफर्म किया। उसके बाद हमको यहाँ वन टाइम पासवर्ड आएगा हमारे मोबाइल रजिस्टर मोबाइल के ऊपर, तो वो यहाँ पर देना है। तो ये पासवर्ड आ चुका है।
तो ये मैंने पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद आपको यहाँ सिंपली ओके कर देना है। आप जैसे ही ओके करेंगे तो ये पेमेंट जो है वो सक्सेसफुल हो जाएगी और पेमेंट कंप्लीट होने के बाद डायरेक्टली आपका जो सॉफ्टवेयर है वो एप्लीकेशन जो भी होगा वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। देखिए ये पेमेंट सक्सेसफुल। अब हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो ये गेम जो है वो इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगी और यहाँ पर हमें मैसेज वगैरह भी आ गया है। तो आप देख सकते हैं कि गेम जो है वो डाउनलोड होना शुरू हो चुकी है। इसी तरह से अगर जो गेम है वो डाउनलोड हो जाए या इसके अलावा अगर आप कैंसिल भी कर देते हैं तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा। इसके अलावा अगर आप दस रुपये का रिफंड या आपने जो चीज़ खरीदी है वो अच्छी नहीं है तो कुछ घंटे तक आपको ऑफर मिलेगा रिफंड का, आप रिफंड करवा सकते हैं। मैं भी आपको एक से चार घंटे तक का आपको चेक करने के लिए मिलता है। अगर आप उसमें चेक कर लेते हैं और आपको पसंद आता है और आपको पसंद आ जाता है ऐप या गेम तो आप उसको यूज़ कीजिए, फिर आपको रिफंड नहीं मिलेगा। अगर नहीं आता है पसंद तो आप रिफंड पर क्लिक करेंगे तो ये एप्लीकेशन अनइंस्टॉल हो जाएगा और आपके जो अकाउंट के अंदर है वो एक दो दिन के अंदर पैसा वापस आ जाएंगे। तो इस तरह से आप एप्लीकेशन playstore के अंदर netbanking के द्वारा अब इंडिया के अंदर आप खरीद पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये छोटी सी जानकारी ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। किसी भी तरह का कोई सवाल या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और दूसरे नए वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल MyAndroid को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए।